इयत्ता सातवीं, विषय हिंदी, पाठ तीसरा, दादी माँ का परिवार, प्रश्न एवं उत्तर। प्रश्न पहला, उचित शब्द द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। याचना, मातम, बरगद, हमजोली, यह शब्द हमें ब्रैकेट में दिए गए हैं। इन शब्दों की मदद से रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। पहला, घर के आंगन में डैश का पेड़ था। घर के आंगन में बरगद का पेड़ था। दूसरा, चिड़ियों में डैश छा गया। चिड़ियों में मातम छा गया। मुनमुन थी उनकी डैश। मुनमुन थी उनकी हमजोली। चौथा, चिंकी से तनिक डैश करो। चिंकी से तनिक याचना करो। प्रश्न दूसरा, निम्नलिखित कथन के सामने सही और गलत का चिन्ह लगाओ। पहला देखो, नीलू पेड़ के नीचे बिल बनाकर रहती थी, तो यह कथन गलत है। दूसरा, खेल खेल में वे लड़ भी पड़ते, यह कथन सही है। तीसरा, गजब एकता थी उन सब में, यह कथन भी सही है। चौथा, नीलू के बच्चों के नाम थे चुस्कू मुस्कू, यह कथन गलत है। पांचवा, चिंकी की आंखों में आंसू थे, यह कथन सही है। अगला प्रश्न देखो, नीचे लिखे वाक्य किसने किससे कहे हैं? पहला, अरे मैं फंस गई, यह वाक्य मुनमुन ने बाकी पक्षियों से कहा है। दूसरा, आखिर चाहते हो कैसी एकता, मुनमुन ने टीनू से कहा है। तीसरा, बहुत देर से आई हो नीलू आज, यह वाक्य दादी ने नीलू से कहा है। चौथा, हम एक है पर करे क्या, यह वाक्य नीलू ने दादी से कहा है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखो। पहला, दादी के परिवार में कौन कौन थे? उत्तर, दादी के परिवार में नीलू चिड़िया थी जो अपने दो बच्चों टीनू मीनू के साथ आंगन के बरगद के पेड़ पर घोंसला बनाकर रहती थी। पेड़ के नीचे बिल बनाकर चिंकी चूहिया रहती थी। चिंकी के भी दो बच्चे चुस्कू मुस्कू थे।
दूसरा प्रश्न, चिड़ियों में मातम क्यों छा गया? उत्तर, एक बार शाम के समय बहुत से चिड़े चिड़िया धान के खेत में दाना चुग रहे थे। वहाँ एक बहेलिया ने अपना जाल बिछा रखा था। दाना चुगने के बाद जब चिड़िया अपने घर जाने के लिए उड़ने लगी तो सब जाल में फंस गई, इसलिए चिड़ियों में मातम छा गया। तीसरा प्रश्न, चिड़िया जाल से किस प्रकार मुक्त हुई? उत्तर, टीनू मीनू के कहने पर सभी चिड़ियों ने एक साथ जोर लगाया और जाल को लेकर उड़ने लगी। उड़ते उड़ते सब दादी माँ के घर पहुँचे। वहाँ दादी माँ के कहने पर नीलू और मीनू ने चिंकी से जाल काटने की याचना की। चिंकी और उसके दोनों बच्चों चुस्कू मुस्कू ने अपने पैने दांतों से जाल को काट दिया। निम्नलिखित शब्दों के आधार पर कहानी लिखो। शब्द है पानी, पुस्तक, बिल्ली और राखी। उत्तर, अंशु नागपुर में रहती थी। वह सातवीं कक्षा में पढ़ती थी। दो दिन बाद हिंदी का टेस्ट होने वाला था। वह माँ से पूछकर अपनी सहेली रुचि के घर पढ़ने के लिए चली गई। दोनों सहेलियाँ देर तक टेस्ट की तैयारी करती रही। जब उनका ध्यान बाहर की तरफ गया तो देखा कि रात हो चुकी थी। पढ़ने में उन दोनों को समय का ध्यान ही नहीं रहा। अंशु ने सहेली से विदा ली और घर की ओर चल पड़ी। तभी अचानक बादल गरजने लगे और पानी बरसने लगा। अंशु ने अपनी पुस्तक को अपने दुपट्टे में अच्छी तरह लपेट लिया। बारिश और तेज हो गई। अंशु बारिश से बचने के लिए एक दुकान के बरामदे में खड़ी हो गई। तभी उसकी नज़र बिल्ली के एक बच्चे पर पड़ी, जो बुरी तरह बारिश में भीग गया था और ठंड के कारण कांप रहा था। अंशु को उस बच्चे पर बड़ी दया आई। वह इधर उधर देखने लगी कि कैसे उसे बचाया जाए। तभी उसने दुकान में तरह तरह की रंग बिरंगी राखियाँ सजी देखी। उसे याद आया कि कल तो रक्षाबंधन है। टेस्ट की तैयारी में वह राखी लाना ही भूल गई थी। अंशु ने दुकान से अपने भाई के लिए राखी खरीदी। अब तक बारिश रुक गई थी। अंशु उस बिल्ली को गोद में लेकर अपने घर आई। उसे तौलिए से पोंछकर हल्का गर्म दूध पिलाया।
दूध पीकर बिल्ली स्वस्थ दिखने लगी और अंशु के पास आकर उसका पैर चाटने लगी। अंशु ने अपने कमरे के एक कोने में कपड़ा बिछाकर बिल्ली को उस पर सुला दिया। माँ ने अंशु को इस अच्छे कार्य के लिए शाबाशी दी। अंशु ने माँ से प्रार्थना की कि वे उस बिल्ली को घर में रखने दे। माँ के हाँ कहने पर अंशु बहुत खुश हुई। उसने निश्चय किया कि उसका नाम राखी ही रखेगी, क्योंकि वह राखी के त्यौहार पर ही उसे मिली थी। अगला प्रश्न देखो। निम्नलिखित वर्णों से सार्थक शब्द बनाकर लिखो। यहाँ हमें कुछ शब्द दिए गए हैं। इन शब्दों में से कुछ अक्षर इधर उधर किए हैं। हमें उन अक्षरों का उचित क्रम लगाकर सार्थक शब्द बनाना है। पहला, रपवारी। इससे सार्थक शब्द बनता है परिवार। चाक अन, इससे अचानक। हेया लिब, इससे बहेलिया। रहो याशी, इससे होशियार। शखुलिहा, इससे खुशहाली। रमसझदा, इससे समझदार। मजोहली, इससे हमजोली, यह सार्थक शब्द बनता है। यासझाम, इससे समझाया, यह शब्द बनता है। रकलव, इससे कलरव, यह सार्थक शब्द बनता है।